हेलो स्टूडेंट्स, हम कर रहे हैं Corporate accounting. Corporate accounting के अंदर अभी हमारा chapter चल रहा है amalgamation. Amalgamation के तीन लेक्चर मैं पहले अपलोड कर चुका हूं। आज के लेक्चर नंबर फोर के अंदर मैं amalgamation का एक numerical question आपको करके बताऊंगा। तो आज का लेक्चर बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप ये लेक्चर पूरा देख लेते हैं तो आराम से आप numerical question कर पाएंगे। थोड़ा सा मैं धीरे धीरे पढ़ाऊंगा ताकि आपको सब चीजें अच्छे से समझ आ जाएं, तो बिना स्किप किए हुए पूरा देखना। यहां पर एक क्वेश्चन लिया है मैंने आपके लिए, ये देखिए आपको यहां पर दिख रहा होगा अच्छे से। ये दे रखी है बैलेंस शीट, ठीक है। The balance sheet of Ramesh limited and Shyam limited. Ramesh और श्याम की बैलेंस शीट दे रखी है, ठीक है, थर्टी फर्स्ट मार्च 2022 को। बैलेंस शीट के अंदर दोनों की कैपिटल दे रखी है, preference share capital, equity share capital, capital redemption reserve CRR दे रखा है, revaluation reserve, capital reserve, investment allowance reserve, export profit reserve, debenture redemption reserve जिसको डीआरआर बोलते हैं, जनरल रिजर्व दे रखा है, पीएनएल दे रखा है, आठ परसेंट डिबेंचर दे रखे हैं दोनों के, करंट लायबिलिटी भी दे रखी है। ओके, तो बहुत सारे रिजर्व हैं, दो तरह की कैपिटल है और आठ परसेंट डिबेंचर है और करंट लायबिलिटी है। एसेट साइड में दोनों की building, plant and furniture, machinery, furniture, investment, stock, debtor, cash at bank, दोनों साइड की टोटल दे रखी है आपको यहां पर, ये दोनों साइड की हो गई टोटल। अब आगे पढ़ते हैं तब हमें पता चलेगा कि कौन सी कंपनी किस कंपनी को टेक ओवर कर रही है या amalgamation हो रहा है, ठीक है। तो वो चलेगा हमें एडिशनल इंफॉर्मेशन में पता, अभी तक कुछ पता नहीं चला। एडिशनल इंफॉर्मेशन हमको यहां पर दे रखी है टोटल फाइव पॉइंट्स। जब भी इस तरीके के क्वेश्चन करें तो सबसे पहले इन एडिशनल इंफॉर्मेशन को अच्छे से पढ़ करके, इनका मीन निकाल करके, इनसे रिलेटेड पूरा वर्किंग नोट बना के फिर क्वेश्चन को स्टार्ट करना चाहिए, ठीक है। तो देखिए जी, आइए हम अच्छे से पढ़ते हैं, ठीक है। I hope आपको दिख रहा होगा पूरा, ठीक है ना, यस। देखिए, 18% debenture of Shyam limited are to be discharge by Ramesh limited. Shyam limited के कितने, 18 नहीं है, 8% है, ये प्रिंटिंग मिस्टेक है। कितने, 8% debenture of Shyam limited are to be discharge by Ramesh limited. इसका मतलब समझे क्या है? इसका मतलब ये है कि एक है हमारे पास कंपनी श्याम लिमिटेड और एक है हमारे पास में कंपनी रमेश लिमिटेड, ठीक है। तो यहां क्या हो रहा है, जो रमेश लिमिटेड है वो पेमेंट कर रही है किसको, इसके डिबेंचर को। किसके डिबेंचर को, इसके डिबेंचर को। तो श्याम लिमिटेड के डिबेंचर को पेमेंट कर रही है रमेश लिमिटेड और वहां पेमेंट भी कर रही है अपने खुद के डिबेंचर दे रही है। तो इससे साफ पता चलता है कि ये जो कंपनी है ये है ट्रांसफरर कंपनी।
या आप कह सकते हैं ओल्ड कंपनी, क्योंकि ये पे कर रही है इसके डिबेंचर को, इसकी लायबिलिटी को पे कर रही है, इसका मतलब ये कंपनी इसको खरीद रही है। तो ये हो गई आपकी ट्रांसफरर कंपनी बोलो या ओल्ड कंपनी बोलो समझने के लिए। और ये जो रमेश लिमिटेड है ये आपके लिए हो गई Transferee Company, या फिर आप इसको न्यू कंपनी भी बोल बोल सकते हैं। मैंने इजी करने के लिए ऐसा भी लिखाया था कुछ लेक्चर्स के अंदर। तो इसका मतलब ये हुआ कि रमेश लिमिटेड जो है वो श्याम लिमिटेड को, श्याम लिमिटेड के बिजनेस को परचेज कर रही है। ओके ठीक, अब फर्स्ट पॉइंट पढ़ते हैं। देखो तो श्याम लिमिटेड जो है उसको रमेश लिमिटेड दे रही है क्या, अपने 10% डिबेंचर ऑफ 100 ईच। भाई श्याम लिमिटेड के पास में जो डिबेंचर है वो 8% वाले हैं। ये देखो, ये रहा श्याम लिमिटेड, श्याम लिमिटेड के डिबेंचर देखो कहाँ है, ये रहे। कितने परसेंट वाले डिबेंचर है, 8% वाले रमेश के पास भी है और श्याम के पास भी है, दोनों के पास एक एक लाख के हैं। तो रमेश बोल रहा है कि मेरे पास मेरे तो पड़े ही हैं, लेकिन श्याम वाले जो 1 लाख डिबेंचर है इनको मैं नए डिबेंचर इशू कर रहा हूं, लेकिन 8% वाले नहीं, 10% वाले। ओके जी ठीक है, यहां तक तो ठीक था। ईच से, each so as to maintain the same amount of interest. अच्छा, सेम अमाउंट ऑफ इंटरेस्ट का मतलब क्या हुआ कि अभी जो है श्याम लिमिटेड को के पास कितने डिबेंचर है, 1 लाख के डिबेंचर है, उस पर इसको इंटरेस्ट कितना मिलता है, 8% इंटरेस्ट मिलता है। इसका मतलब क्या हुआ कि जो श्याम लिमिटेड है, हाँ जी, उसके पास कितने डिबेंचर हैं, 8% वाले डिबेंचर है रुपीज 1 लाख के। तो इनको इंटरेस्ट कितना पे करना होता है, इनको इंटरेस्ट पे करना होता है 1 लाख का 8% कितना हो गया, 8,000 रुपए। अभी क्या हो रहा है पता है, अब श्याम लिमिटेड को, श्याम लिमिटेड को रमेश लिमिटेड अपने क्या दे रही है, डिबेंचर। रमेश लिमिटेड कितने परसेंट वाले डिबेंचर दे रही है, 10% वाले डिबेंचर दे रही है, ठीक है, 10% वाले डिबेंचर दे रही है। लेकिन जो भी नंबर ऑफ डिबेंचर है ना 10% वाले, वो देने के बाद में श्याम लिमिटेड को 8,000 रुपए का ब्याज मिलना चाहिए। मतलब ब्याज में कोई फर्क नहीं होना चाहिए। अभी भी ब्याज कितना मिलना चाहिए, 8,000 का। पहले उसके पास जो 8% डिबेंचर है उससे उसको इंटरेस्ट कितना मिल रहा है, 8,000। और जब श्याम लिमिटेड के वो डिबेंचर तो खत्म हो जाएंगे क्योंकि कंपनी खत्म हो रही है, पुराने डिबेंचर जाएंगे, और रमेश लिमिटेड अपने नए डिबेंचर जब देगी तब भी उसको इंटरेस्ट कितना मिलना चाहिए, 8,000 रुपए का। लेकिन यहां पर इंटरेस्ट की रेट क्या है, 10%। तो कितने डिबेंचर इशू किए होंगे कि 8,000 का इसको ब्याज मिल गया। इसका मतलब जो 8,000 है वो कितने के ऊपर है, 10 के ऊपर, यानी कि 10% के बराबर है ये 8,000। यहां ये 8,000 कितने के परसेंट के बराबर थे, 8% इंटरेस्ट के बराबर थे। यहां पर ये जो 8,000 का इंटरेस्ट है वो कितने परसेंट पे है, 10 पे। तो इसको 100 पे लाओ, इसका प्रिंसिपल अमाउंट आ जाएगा, कितना आ गया, 80,000।
अब आप अस्सी हजार का दस परसेंट करोगे तो कितना आएगा? आठ हजार। कहने का मतलब ये हुआ कि जो ये श्याम लिमिटेड है, हाँ, इस श्याम लिमिटेड को रमेश लिमिटेड अपनी क्या दे रही है? डिबेंचर। श्याम लिमिटेड के पास में आठ परसेंट डिबेंचर थे, कितने? एक लाख रुपए के। अब रमेश लिमिटेड क्या कर रही है? दस परसेंट इसको डिबेंचर दे रही है उन पुराने डिबेंचर के बदले में कितने रुपए के? अस्सी हजार रुपए के। सर ये अस्सी हजार कहां लिखा हुआ? कहीं नहीं लिखा हुआ है, ये कैलकुलेट करना पड़ा है हमको और इस तरीके से मैंने कैलकुलेशन करी है। अगर आपने मेरे वर्ड्स पे ध्यान दिया होगा तो आपको हंड्रेड परसेंट समझ में आया होगा, अगर नहीं आया है तो एक बार वापस स्किप करें और जो मैं बोल रहा हूं उसको ध्यान से सुने, शब्दों पे ध्यान दे, चेहरे पे नहीं, समझ आ जाएगा। ओके, आगे चलते हैं। नेक्स्ट है फिर, अच्छा ये क्या परचेज कंसिडरेशन है? नहीं, डिबेंचर को जब भी कोई कंपनी पेमेंट करती है, जो ट्रांसफरर कंपनी है उसके डिबेंचर को अगर ट्रांसफरी कंपनी अपने डिबेंचर दे रही है डिबेंचर होल्डर को, तो वो परचेज कंसिडरेशन में इंक्लूड नहीं होता है। परचेज कंसिडरेशन में केवल वही चीज इंक्लूड होती है जो शेयर होल्डर को दी जाती है, या डिबेंचर होल्डर को डिबेंचर दिए तो इंक्लूड नहीं होंगे। अब यहां देखिए, preference share of the Shyam limited are to be discharge by Ramesh limited. जो प्रेफरेंस शेयर है किसके? श्याम लिमिटेड के, उसको क्या दिए जा रहे हैं? रमेश लिमिटेड अपने प्रेफरेंस शेयर दे रही, दे रहे हैं कितने? Issuing equivalent number of preference share of hundred each at one one zero. सौ का प्रेफरेंस शेयर कितने में दे रही है? एक सौ दस में, तो दस रुपए का प्रीमियम हो गया। ठीक है, अब यहां पर समझो कितने डिबेंचर, कितने प्रेफरेंस शेयर, तो देखो जो प्रेफरेंस शेयर है वो कितने हैं? हंड्रेड रुपी का एक है और एक लाख रुपए के इसके पास और डेढ़ लाख रुपए के श्याम लिमिटेड के पास में। अभी जो रमेश लिमिटेड है, जो ये श्याम लिमिटेड के पास में प्रेफरेंस शेयर्स हैं, है ना, जो जो श्याम लिमिटेड के जो प्रेफरेंस शेयर होल्डर है उसको रमेश लिमिटेड अपने प्रेफरेंस शेयर दे रही है। कितने? जितने इनके पास पहले हैं। तो इनके पास पहले कितने हैं? One lakh fifty thousand divide by hundred कर दो तो आ जाएगा पंद्रह हजार, तो है ना पंद्रह हजार ही आएगा, हाँ पंद्रह सौ, तो पंद्रह सौ है श्याम लिमिटेड के पास में। अभी भी नए वाले भी कितने मिलेंगे? पंद्रह सौ। मैं आपको यहां पर कैलकुलेट करके बताता हूं। देखो हम यहां पर कैलकुलेट कर लेते हैं, calculation of purchase consideration, calculation of purchase consideration. जो शेयर होल्डर्स है ना किसके? ट्रांसफरर कंपनी के, यानी कि श्याम लिमिटेड के, उनको रमेश लिमिटेड कुछ दे रहा है। क्या दे रहा है? Preference shares of rupees hundred each. अच्छा, सौ रुपए के प्रेफरेंस शेयर दिए जा रहे हैं। उनके पास पहले कितने प्रेफरेंस शेयर है? एक लाख पचास हजार। एक प्रेफरेंस शेयर कितने का है? सौ रुपए का। तो उनके पास नंबर ऑफ प्रेफरेंस शेयर कितने हो गए? पंद्रह सौ। ठीक है, अब पंद्रह सौ उनको प्रेफरेंस शेयर दे रहे हैं, सेम इक्विवेलेंट नंबर, इक्विवेलेंट ये देखो सेम लिखा हुआ था, इशूइंग इक्विवेलेंट नंबर, जितने पहले हैं उतने ही दे रहे हैं। ओके, और ये कितने रुपए का है? सौ रुपए का। तो यहां पर प्रेफरेंस शेयर कैपिटल कितनी हो गई? प्रेफरेंस शेयर कैपिटल, ये हो गई one lakh fifty thousand same. Okay, but यहां पर प्रीमियम भी है, है ना, सिक्योरिटी प्रीमियम, क्योंकि 100 की चीज कितने में इशू कर रहे हैं, 100 की चीज इशू कर रहे हैं हम 110 में, तो 1500 मल्टीप्लाई बाय 10 करो तो कितना आ गया 15,000। तो 15,000 का क्या आ गया सिक्योरिटी प्रीमियम। आया समझ में? तो श्याम लिमिटेड जो है उसको रमेश लिमिटेड, उसके जो प्रेफरेंस शेयर होल्डर है उनको सेम अमाउंट की तो प्रेफरेंस शेयर दे रहे हैं और उसके साथ प्रीमियम पे दे रहे हैं 10 रुपए के। ओके, हिसाब साफ यहां लिखा हुआ 100 का शेयर 110 में इशू हो रहा है, मतलब 10 रुपए का प्रीमियम है। Next, Ramesh limited shall pay the cost of absorption which amount rupees 15,000। जो ये amalgamation का खर्चा हुआ ना, कॉस्ट ऑफ एब्जॉर्प्शन का, उसका पेमेंट रमेश लिमिटेड ने किया है, तो उसकी बुक्स में एंट्री हो जाएगी goodwill account debit to bank, मैंने लास्ट लेक्चर में आपको बताई थी। रमेश लिमिटेड सेल इशू, अब रमेश लिमिटेड क्या कर रही है, इशू कर रही है 4 इक्विटी शेयर, 4 इक्विटी शेयर, कितने, 4 equity share of rupees 10 each, एक 10 रुपए का, एट 30 रुपीज ईच पर, 10 रुपए की चीज 30 में इशू कर रही है, मतलब 20 रुपए प्रीमियम हो गया, वो तो समझ में आ गया। लेकिन जो रमेश लिमिटेड है वो श्याम लिमिटेड के जो इक्विटी शेयर होल्डर है उनको रमेश लिमिटेड अपने इक्विटी शेयर इशू कर रही है। श्याम लिमिटेड के जो इक्विटी शेयर होल्डर है ना, हाँ, उनको रमेश लिमिटेड अपने इक्विटी शेयर इशू कर रही है। कितने, 4, issue 4 equity share for each equity share. जैसे श्याम लिमिटेड आपकी कंपनी है, रमेश लिमिटेड मान लेते हैं मेरी कंपनी है, आपके पास अगर एक शेयर है ना, तो मैं क्या करूंगा, रमेश लिमिटेड क्या कर रही है, आपको 4 शेयर दे रही है। अगर किसी के पास 10 शेयर है तो उसको 40 शेयर दे रही है। इस तरीके से रेशियो है four is to one. Okay, तो अब कैसे होगा, तो यहां पर देखो जो इक्विटी शेयर है, इक्विटी शेयर कैपिटल वो कितनी है, 2 लाख रुपए की, और एक शेयर कितने रुपए का, 100 रुपए का है। तो इनके पास में कितने शेयर्स हो गए, देखो यहां पे आते हैं, जो परचेज कंसिडरेशन कैलकुलेट करेंगे ना उसका ही पार्ट है ये। देखो equity share, equity share of rupees 100 each, इनके पास 100 रुपए का एक इक्विटी शेयर है। Total number of equity share कितने हैं देख लो वापस, ये रहे 2 लाख के, एक शेयर कितने का है, 100 रुपए का, 100 रुपीज का। तो 2 लाख इक्विटी शेयर है, एक शेयर कितना है श्याम लिमिटेड का, 100 रुपए का, दो जीरो से दो जीरो, तो श्याम लिमिटेड के पास में कितने शेयर है, 2000 इक्विटी शेयर। अब 2000, अब इनको क्या दे रहे हैं, इक्विटी शेयर मिल रहे हैं किसके, रमेश लिमिटेड के। कितने मिलेंगे, जिनके पास एक है उसको 4, तो श्याम लिमिटेड के पास में कितने, 2000, तो जिनके पास एक है उसको कितने, 4, तो कितने मिल जाएंगे ये, ये हो गए आपके 8000, कितने हो गए, 8000।
ठीक है, 2000 जिनके पास है उनको ए, भाई जिनके पास 2000, जिसके पास एक शेयर है उसको एक मिलेगा, जिसके पास जिसके पास एक शेयर उसको चार मिलेंगे, है ना। तो 2000 डिवाइड बाय 1 मल्टीप्लाई 4 कर देंगे तो 8000 शेयर मिलेंगे, चार गुना ज्यादा मिल गया ना, तो 2000 इंटू चार कर लो, 8000 आ गया। ओके, तो 8000 शेयर मिलेंगे। और एक शेयर कितने रुपए का है? अगर कैपिटल की बात करूं तो 10 रुपए का है, तो कैपिटल कितने की हो गई? 80,000 की। बाकी का क्या हो गया? प्रीमियम। तो यहां पर भी सिक्योरिटी प्रीमियम कर लेंगे हम, सिक्योरिटीज प्रीमियम कितना? सिक्योरिटी प्रीमियम हो जाएगा 8000 शेयर और कितना? 20 रुपीज। अब 20 कैसे आया? 10 रुपए का शेयर 30 में इशू किया जा रहा है, 10 रुपए का शेयर 30 में इशू किया जा रहा है, तो 20 रुपए क्या हो गया आपका सिक्योरिटी प्रीमियम। ओके, तो ये हो जाएगा आपका 1,60,000। अब आप टोटल करो, आपका यहां पर निकल जाएगा परचेज कंसीडरेशन। 1,50,000 की प्रेफरेंस शेयर कैपिटल दे रहे हैं नए, 15,000 प्रीमियम है उसमें, 80,000 की न्यू इक्विटी शेयर दे रहे हैं, एक 10 रुपए का है और 1,60,000 का उस पर क्या है? प्रीमियम है। तो टोटल आपका परचेज कंसिडरेशन आ गया 4,05,000, 4,05,000, ये आ गया आपका पीसी जो हमारी जनरल एंट्री में काम आएगा। तो थोड़ा सा क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना होता है, थोड़ा सा जो मेरे शब्द है, मेरे वर्ड्स है, उस पर ध्यान देना होता है, समझ आ जाता है। नेक्स्ट जो पॉइंट है वो तो अलाउंस है, जो इन्वेस्टमेंट अलाउंस और एक्सपर्ट प्रॉफिट अलाउंस है, उसको चार दो साल तक मेंटेन करेगी रमेश लिमिटेड। इसकी एक एंट्री डाल देंगे। आपको बोला है pass necessary journal entries in the books of Ramesh limited. Ramesh limited कौन है? Transferee Company, यानी कि न्यू कंपनी। तो उसकी कंपनी में हमको एंट्रीज करनी है अंडर परचेज मेथड और मर्जर मेथड, अब और बैलेंस शीट भी बनानी है। ठीक है, मैं आपको परचेज मेथड की जनरल एंट्री करा रहा हूं, मैं आपको परचेज मेथड की जनरल एंट्री करा रहा हूं, मर्जर मेथड की जनरल एंट्री आपको खुद को करनी है, बैलेंस शीट में परचेज मेथड की आपको करवा दूंगा। ओके, चलिए करते हैं स्टार्ट। हम जनरल एंट्री बनाना, उसके लिए हमको क्या चाहिएगा आपको पता है, एक चाहिएगा हमको जनरल का फॉर्मेट, तो हम यहां करा देते हैं, जनरल का फॉर्मेट बना देते हैं फटाफट से। विदाउट फॉर्मेट जनरल एंट्री नहीं करनी होती है, वरना उसके नंबर नहीं मिलते हैं, आपको पता होगा, ये बेसिक चीज है। तो ये रहा हमारा जनरल का फॉर्मेट। हाँ जी, थोड़ा सा लेंदी है पर इजी है, इतना हार्ड नहीं, अगर ध्यान से देखते हैं तो हो जाता है। जनरल, यहाँ आ जाएगा डेट, पर्टिकुलर, यहाँ आ जाएगा आपका एलएफ, डेबिट, क्रेडिट। अब देखो फर्स्ट एंट्री हम डाल देते हैं परचेज कंसिडरेशन की, हमको पता ही है एंट्रियां तो है ना, तो फर्स्ट एंट्री हम डाल देते हैं बिजनेस परचेज अकाउंट डेबिट, ठीक है, एंट्री मैंने करा रखी है, to liquidation of किसका लिक्विडेशन हो रहा है? श्याम लिमिटेड का, ऑफ श्याम लिमिटेड का। थर्ड लेक्चर के अंदर Journal Entries बनाना मैंने सिखाया था, कौन से मेथड से कर रहा हूं? परचेज मेथड से, परचेज मेथड। ओके, यहां क्या आएगा? परचेज कंसीडरेशन, ये रहा, ये वाला परचेज कंसीडरेशन अभी हमने कैलकुलेट किया ना, ये वाला, ये कितना आया था? फोर लाख फाइव थाउजेंड। तो यहां पर दोनों जगह लिख देंगे चार लाख पांच हजार, चार लाख पांच हजार, चार लाख पांच हजार। ठीक है, मैं नरेशन नहीं लिख रहा हूं ताकि हमारा समय बच जाए। ठीक है, सेकंड नरेशन वही लिखनी है जो कल मैंने इन एंट्रीज के टॉपिक डाले थे। सेकंड एंट्री में मैंने बोला था ये जो फर्स्ट एंट्री है ये क्लोज होती है सेकंड और थर्ड में, तो सेकंड में क्या होगा, ये बिजनेस परचेज जो डेबिट है ये तो क्रेडिट हो जाएगा और एसेट सारी डेबिट हो जाएगी जो हम ले रहे हैं किससे, श्याम लिमिटेड से। तो श्याम लिमिटेड की एसेट्स कौन कौन सी है, देखो ये रहा, एक तो है building three lakh, plant and machinery two lakh, तो building and plant and machinery, तो यहां पर कर देंगे building account debit three lakh, plant and machinery account debit two lakh, फिर क्या था फर्नीचर, फर्नीचर अकाउंट डेबिट देख लेते हैं कितना है। ठीक है, मेरे को बार बार स्लाइड बदलनी पड़ रही है, आपके तो सामने क्वेश्चन होगा अगर आपने स्क्रीनशॉट ले लिया इसका तो। ठीक है, फर्नीचर है फिफ्टी थाउजेंड, इन्वेस्टमेंट है ट्वेंटी, इन्वेस्टमेंट कितने हैं ट्वेंटी थाउजेंड के, ये आ गया इन्वेस्टमेंट। और एक स्टॉक दे रखा था वन लाख का, तो स्टॉक लिख देंगे हम, स्टॉक अकाउंट डेबिट। सारी एसेट लेनी है, बस रिजर्व नहीं लेने हैं, परचेज में रिजर्व नहीं लेते हैं, उसमें लेते हैं किसमें, मर्जर में। यस, और क्या है देखो, ये हो गया फिफ्टी, ये ट्वेंटी हो गया, वन लाख हो गया, डेटर है टू लाख के और कैश एट बैंक है थर्टी थाउजेंड का, तो डेटर है टू लाख के और कैश एट बैंक है थर्टी थाउजेंड। ओके ठीक है, एक लाइन छोड़ देता हूं, क्या पता बैलेंसिंग फिगर में गुडविल अगर डेबिट में आ जाती तो गुडविल क्रेडिट में आएगा तो कैपिटल रिजर्व, क्योंकि इस एंट्री में बैलेंसिंग फिगर कई बार आता है, जरूरी नहीं है लेकिन आता है। अब यहाँ लाइबिलिटीज लिख देते हैं। लाइबिलिटीज इसमें दो तरह की है, रिजर्व हमको लेने नहीं है, एक तो है डिबेंचर, कौन से वाले, एट परसेंट डिबेंचर, क्योंकि श्याम लिमिटेड की लाइबिलिटी और एसेट की बात चल रही है ना, और एक करंट लाइबिलिटी थी। ठीक है, डिबेंचर जो है श्याम लिमिटेड के वो तो वन लाख है मेरे को याद है, और करंट लाइबिलिटी कितनी है देख लेते हैं। डिबेंचर तो ये रहे बेटा, देखो ये रहा एट परसेंट डिबेंचर एक लाख के, करंट लाइबिलिटी कितनी है साठ हजार की, सिक्सटी थाउजेंड की, तो यहाँ आ जाएगा सिक्सटी थाउजेंड। हाँ, अब क्या आता है यहाँ पर, बिजनेस परचेज जो फर्स्ट एंट्री में डेबिट हुआ वो क्रेडिट हो जाएगा, टू बिजनेस परचेज अकाउंट। कितने से डेबिट है? फोर लाख फाइव थाउजेंड से, तो क्रेडिट भी हो जाएगा चार लाख पांच हजार से। अब देख लेते हैं भाई कहां बैलेंस आ रहा है। डेबिट की टोटल है two fifty twenty one lakh two lakh thirty thousand, तो यहां की टोटल आ रही है लगभग नौ लाख रुपए। और इधर की देख लो one lakh plus sixty thousand plus four lakh five thousand, यहां की टोटल आ रही है फाइव सिक्सटी फाइव। इसका मतलब बैलेंस का आ रहा है, क्रेडिट में बैलेंस आ रहा है, क्रेडिट में पैसे कम पड़ रहे हैं, उसको हम डाल देंगे कैपिटल रिजर्व में। अगर डेबिट में होते तो गुडविल में, मतलब क्रेडिट ज्यादा होती तो बैलेंस, जहां भी बैलेंस आएगा, अभी क्रेडिट में बैलेंस आ रहा है, कितना आ रहा है, तो nine lakh minus five sixty five, तीन लाख पैंतीस हजार। कितना आ रहा है बेटा? Three lakh thirty five thousand. कुछ रह तो नहीं गया है? एक मिनट मैं क्वेश्चन में ही देख लेता हूँ, कोई एरर नहीं हो गई हो। डिबेंचर जो है उनके, अच्छा नए डिबेंचर कितने दिए वो लेने, ओके हाँ ये नए वाले डिबेंचर लेने बेटा, हम ताकि एक एंट्री कम करनी पड़े हमको ना। इनको हम नए डिबेंचर कितने दे रहे हैं? एटी थाउजेंड के, हाँ न्यू वाले लेने, जो न्यू डिबेंचर दे रहे हैं ना वो। ऐसा इसलिए होता है, अगर आप ओल्ड लेंगे ना, अगर एक लाख लिख देंगे ना तो एक और एक्स्ट्रा एंट्री आपको डालनी पड़ेगी, जो मैंने कल बताया था लाइबिलिटी पेमेंट वाली, है ना। नहीं तो यहां पर ये सीधा हो गया। अब देखिए यहां पर eighty thousand plus sixty four zero five, तो five forty five minus nine lakh, तो आ गया तीन लाख पचपन हजार, three lakh fifty five thousand. तो three lakh fifty five thousand क्या आ गया capital reserve, balancing figure credit side में तीन लाख पचपन हजार। अगर ये का ये बैलेंसिंग फिगर कहाँ आता, अगर ये का ये बैलेंसिंग फिगर डेबिट में आता तो फिर हम उसको लिखते गुडविल के अंदर, गुडविल अकाउंट के अंदर उसको हम ट्रांसफर करते, ठीक है, ओके जी। तो जैसा कि मैंने बताया ये हो गई आपकी फर्स्ट जो एंट्री है, उसमें बिजनेस परचेज को क्रेडिट करके ये एंट्री होगी। अब ये लिक्विडेशन ऑफ श्याम लिमिटेड है, इसको डेबिट करेंगे और पेमेंट वाली एंट्री करेंगे, ठीक है। तो आइए करते हैं, मैं थोड़ी सी ड्रॉ कर देता हूं लाइन आगे। वन सेकेंड बस हो गया। हम्म, तो सेकंड होगी हमारी entry, third number liquidation of Shyam limited account debit क्या दे रहे हैं इनको, फोर लाख फाइव थाउजेंड का परचेज कंसिडरेशन। क्या क्या दे रहे हैं, एक तो दे रहे हैं इक्विटी शेयर कैपिटल, ठीक है, और एक दे रहे हैं हम इनको प्रेफरेंस शेयर। अब कोई ये मत बोले ना सर डिबेंचर भी दे रहे हैं, डिबेंचर पीसी में शामिल नहीं होता। और एक आ जाएगा हमारा सिक्योरिटीज प्रीमियम। तो ये एंट्रीज तो वर्किंग नोट जो बनाया है ना उससे भी हो जाएगी, सिक्योरिटीज प्रीमियम। अब देखो यहां पर प्रेफरेंस शेयर कितनी है 150 और इक्विटी है 80, तो 150 और 80, तो ये लिख दो 80,000 इक्विटी में, प्रेफरेंस में 150, और सिक्योरिटी प्रीमियम कितना है 15,000 एक है, दो है ना, प्रेफरेंस पे भी है और इक्विटी पे भी है। एक तो है 15,000, एक है वन, वन सिक्सटी, तो वन सिक्सटी प्लस पंद्रह हो गया 175, तो 175 का हो गया आपका प्रीमियम। अब आप इसकी टोटल करेंगे ना तो वही हो जाएगी फोर लाख फाइव थाउजेंड, क्योंकि वही तो अमाउंट लिया है और अलग से थोड़ी लिया है मैंने, फिर भी करके देख लीजिए फोर लाख फाइव थाउजेंड, ठीक। नेक्स्ट एंट्री जो आपकी होगी बहुत ही सिंपल, और वो एंट्री होगी जो एब्जॉर्प्शन वाले पेमेंट किया है, ये वाली एंट्री देखो, ये मैं बताता हूं आपको, ये ये हो गया प्रेफरेंस शेयर, ये हो गया, ठीक है। ये देखो ये थर्ड वाली, Ramesh limited shall pay the cost of absorption 15,000, तो goodwill account debit to bank, purchase वाले मेथड में यही एंट्री होती है, goodwill account debit to bank. तो यहां हो जाएगा goodwill account debit to bank 15,000। ये एंट्री बताई थी ना एब्जॉर्प्शन एक्सपेंडिचर वाली, ओके। एक एंट्री इसमें और रह गई, वो भी बता देता हूं। देखो ये भी हो गई, एक ये रह गई जो इन्वेस्टमेंट अलाउंस रिजर्व है और जो एक्सपोर्ट प्रॉफिट रिजर्व है उसको 2 साल तक मेंटेन करेगी। इसका मतलब ये होता है ये amalgamation एडजस्टमेंट एक्सपेंडिचर या amalgamation एडजस्टमेंट अकाउंट है, जो मैंने कल आपको सबसे लास्ट एंट्री करवाई थी, ये वो है। उस एंट्री का बताऊं मैंने आपको नाम क्या बताया था, उस एंट्री का मैंने आपको नाम भी बताया था कुछ, आप देखना आपकी नोटबुक के अंदर लिखा होगा अगर आपने Journal Entries करी है तो, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, amalgamation एडजस्टमेंट अकाउंट को डेबिट कर देंगे और इन दोनों को क्रेडिट कर देंगे। देखो मैं बताता हूं कैसे। Fifth number, amalgamation adjustment reserve account debit to, अब वो दोनों रिजर्व जिसकी ये बात कर रहा है, जिसको मेंटेन करना है 2 साल तक, कौन कौन से हैं, एक तो इन्वेस्टमेंट अलाउंस रिजर्व और एक एक्सपोर्ट प्रॉफिट रिजर्व। कौन से वाले की, श्याम लिमिटेड वाले की। देखो ये एक तो है इन्वेस्टमेंट अलाउंस रिजर्व 50,000 और एक एक्सपोर्ट प्रॉफिट रिजर्व 1 लाख।
तो टू इन्वेस्टमेंट, ये बैलेंस शीट में भी जाएगा, बताऊंगा जब बैलेंस शीट बनाऊंगा, और एक एक्सपोर्ट प्रॉफिट रिजर्व, ठीक है। जो इन्वेस्टमेंट अलाउंस रिजर्व है वो है फिफ्टी थाउजेंड और एक्सपोर्ट वाला है वन लाख, तो आपका ये हो जाएगा वन फिफ्टी। अब ये जब नई वाली बैलेंस शीट बनाएंगे ना, किसकी, रमेश लिमिटेड की, क्योंकि श्याम लिमिटेड की तो बनेगी नहीं, वो तो कंपनी खत्म हो गई, तब ये जो है ना वन लाख फिफ्टी थाउजेंड, ये रमेश लिमिटेड की other non, other current liability के अंदर इसको दिखाएंगे वन लाख फिफ्टी थाउजेंड को, क्योंकि इसको दो साल तक मेंटेन करना है इन रिजर्व्स को। ओके, ऐसा क्वेश्चन में बोला हुआ हो तब भी करना है, वरना तो इतने सारे रिजर्व थे, देखो हमने किसी का नहीं बनाया है ना, बहुत सारे रिजर्व है लेकिन नहीं बनाना है, हम परचेज मेथड में रिजर्व लेते ही नहीं है। ओके ठीक हो गई। और देखो यहां पर और एंट्री कौन सी बच गई, ये रहा आपका क्वेश्चन, यहां पर देखिए। तो हमारा सेकंड, थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ, ये पांच पॉइंट हो गए हैं, ठीक है। एक डिबेंचर वाली आप एंट्री डाल दीजिए, ये वाली आठ परसेंट डिबेंचर वाली, आठ परसेंट डिबेंचर को हम दे रहे हैं दस परसेंट डिबेंचर, तो हम यहां कर देंगे एट परसेंट डिबेंचर जो है अकाउंट डेबिट करेंगे और क्रेडिट कर देंगे जो एट परसेंट, टेन परसेंट वाले डिबेंचर दे रहे हैं। टेन परसेंट वाले डिबेंचर किसको दे रहे हैं हम, श्याम लिमिटेड को रमेश लिमिटेड अपने टेन परसेंट डिबेंचर दे रही है, लेकिन अमाउंट कितना आएगा, eighty thousand, eighty thousand, eighty thousand, अस्सी हजार के थे वो, एक लाख के थे लेकिन अस्सी में दे रहे हैं, तो बीस हजार वो कैपिटल रिजर्व में ट्रांसफर हो जाता है, मर्जर मेथड के अंदर उसको शो करना होता है, यहां आपको करने की जरूरत नहीं है। कुछ लोग क्या करते हैं, ये जो गुडविल अकाउंट डेबिट किया है ना, इसको रिटर्न ऑफ कर देते हैं। रिटर्न ऑफ करना कैसे होता है पता है, यहां पर गुडविल डेबिट हुआ है, यहां पर क्रेडिट कर दो, यहां पर क्या कर दो, क्रेडिट। और रिटर्न ऑफ किससे करेंगे, कौन से रिजर्व से करेंगे, कैपिटल रिजर्व से कर दो। सर कैपिटल रिजर्व तो हमारे पास है ही नहीं। हाँ बिल्कुल, रमेश लिमिटेड के पास में कैपिटल रिजर्व है ही नहीं। ये देखो, ये रहा कैपिटल रिजर्व, श्याम के पास है लेकिन रमेश के पास है ही नहीं, देखो बॉक्स खाली है। तो कहां से करेंगे, हमारे पास जब रिजर्व ही नहीं है, है कहां पे है, यहां पे है, देखो ये वाली एंट्री के अंदर है, जो बैलेंसिंग फिगर के अंदर आया था, ये आया, ये रहा कैपिटल रिजर्व, कितना आया था, three lakh fifty five thousand का। तो इससे हम उसको क्या कर देंगे, राइट ऑफ कर देंगे। कितना है गुडविल, फिफ्टीन थाउजेंड का, पंद्रह हजार का। बस सिंपल सी ये एंट्री सात एंट्री करनी होती है। इसमें फर्स्ट एंट्री अगर आप बना ले, देखो परचेज कंसीडरेशन निकालना होता है, अगर आपको, अगर आपने पीसी निकाल दिया तो आपकी फर्स्ट एंट्री हो जाएगी, और अगर फर्स्ट एंट्री हो गई ना तो फर्स्ट से सेकंड और थर्ड हो जाएगी। फिर कई बार क्या होता है, एब्जॉर्प्शन एक्सपेंडिचर की एंट्री होती है, वो सिंपल एंट्री होती है, वो आप कर लेते हैं। और उसके बाद अगर कोई रिजर्व को दो साल तक स्टेचुरी रिजर्व बोला था मैंने, याद आ गया, स्टेचुरी रिजर्व को मेंटेन करना हो तो उसकी एक एंट्री डाल दीजिए, amalgamation adjustment account debit to. इसके अलावा डिबेंचर होल्डर जो है ओल्ड कंपनी के, उसको हमारी कंपनी न्यू कंपनी कुछ पे कर रही है, चाहे वो पैसा पे कर रही है, चाहे हमारे डिबेंचर दे रही है, तो एक उसकी एंट्री हो जाती है। ओके, बस बाकी सिंपल है। अगर गुडविल को राइट ऑफ करने का बोले आपके पास रिजर्व हो तो कर दीजिए। और परचेज मेथड के अंदर श्याम लिमिटेड का कोई रिजर्व हम नहीं लेंगे। अगले ही इसके पार्ट के अंदर मैं आपको इसी क्वेश्चन की बैलेंस शीट बनवाऊंगा, तो उससे आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। मर्जर मेथड से इसी क्वेश्चन को आप खुद ट्राई कर सकते हैं, वहां पर रिजर्व आपको सारे लेने पड़ेंगे सेकंड एंट्री के अंदर और बैलेंस शीट के अंदर भी। आई होप आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको ये नोट्स चाहिए तो मैं आपको यहाँ पर प्रोवाइड करा देता हूँ। अब यहाँ पर एक क्यूआर आ जाएगा, उसको आप स्कैन करेंगे तो आपको पीडीएफ मिल जाएगा इसका, क्योंकि इंपॉर्टेंट है, इतना सारा आप लिख नहीं पाएंगे यहाँ पर इस वीडियो के अंदर। आई होप आपको अच्छे से समझ में आया होगा। और अगर आप सपोर्ट करना चाहते हैं और चाहिए सपोर्ट बिल्कुल, ताकि मैं और भी बहुत सारे लेक्चर्स आपके लिए लेके आऊँ। BCom तीन साल की होती है, हम मिलकर के करेंगे उसको, और भी बहुत सारे सब्जेक्ट होते हैं और टीचर्स भी रखने पड़ेंगे, तो उसके लिए आपका सपोर्ट चाहिए। सपोर्ट करने के लिए आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। और ये रहा क्यूआर, इसको स्कैन करें, पेमेंट नहीं होगा इससे, किसी प्रकार का पैसा नहीं कटेगा, आपको ये वाला पीडीएफ मिल जाएगा जो यहाँ पर मैंने आज की क्लास के अंदर पढ़ाया है। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Good bye, thank you.